हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माइ यूट्यूब चैनल मेरे चैनल पे आज जो रेसीपी आपको मिलेगी वो है मतन बिर्यानी ये हाफ केजी मतन बिर्यानी मैं आपको बताने जा रही हूं इसके लिए मैंने हाफ दुला हाफ केजी धुला मतन लिया है ये तीन मीडियम इसके प्याज है, एक पूरा गाट लैसुन है, दो चम्बच तनिया है, हाफ टेबिल स्पून मिर्चे लाल, मिर्च जादा बिर्यानी में नहीं पढ़ती है, सिर्फ हरी मिर्चे पढ़ती है, मैं हरी डालती हूँ, ये अधरक के छोटे टुकडे हैं, अब ये हो गया गरम मसा इसमें हम लोगोंने दस से बारा लॉंग ली है, चार छोटी लाइची है, दाल चीनी के चार टुकडे है, जावित्री, काली मिर्च, दो टेबिल स्पून जीरा, दो बड़ी लाइची, वन टेबिल स्पून सॉफ, और ये थोड़ा सा जैफल लिया है, और ये हमने हाफ बासमती चावल, जिसे धो के बॉयल कर लिया है, बॉयल करते समय में हमने इसमें दो साबुत मिर्चे, और छोटी लाइची, बड़ी लाइची डाली थी, और नमक और हलका सा रिफाइन, ताकि चावल आपस में चिपके ना, ये छोपने के लिए 5-6 तेज पत्ता, ये साब मतन को बनाने के लिए जो प्याज और ये सब निकाला है इसका हम लोग एक पेस्ट तयार करेंगे, जिससे हम लोग अपने मतन को तयार करेंगे, उसके बाद चावल में परत लगाएंगे, और ये गरम मसाला अलग से पीसेंगे, चलिए अब हम लोगों को क्या करना है, ये हम लोगों का तयार हो गया है, ठीक है, उदर कुकर गरम होने को मैंने रख दिया है, उसके बाद हम लोग इस मतन को तयार करेंगे, जरूरी नहीं है कि बहुत तीम जहाम से आपको बताओं कि ये करो वो करो तभी चीज अच्छी बने, जब ये बन के तयार होगी, तभी ना बने तो सही है, लोग रिफाइंड का यूज करते हैं, मैं सरसो का तेल मटन में यूज करती हूँ, और परत के लिए देशी घी का यूज करती हूँ, अब ये हमें वाल हमारा गरम हो जाए, अब ये हमारा वाल गरम हो रहा है, ये मसाला इदर पास में रख लूँ, और मटन रख लूँ, ये एक इतनी आसान रेसिपी ये बिर्यानी बनाने की, कि थोड़ी देर में मटन की इतनी टेस्टी बिर्यानी तयार हो जाएगी, क्या आप भी कहेंगे कि ये तरीका पहले क्यों नहीं बता था, चलिए सरसो का तेर दरम हो गया है, अब हम इसमें तेज पत्पा आड़ कर रहे हैं, छोटी बड़ी लईची, आड़ कर रहे हैं, अठी थोड़ा सा मसाला डालेंगे, थोड़ा सा पहले डालेंगे, लगे में, अब हम इसमें, मतन छोड़ेंगे, किचन मेरा छोटा, इसलिए थोड़ी दिखकत होती है, इस सारा मसाला डालेंगे, ये देखिए सारा मसाला डाल दिया है, इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बस मिकसी का जार जुद होते समय जो भी, थोड़ा से मसाला उसमें लगा था बस वही पानी इसमें रहेगा और बस अब हम इसमें नमक डालेंगे और प्रेशर लगा देंगे मतन को गलाने के लिए एक से देल चमच नमक जादा नहीं क्योंकि कम होगा तो चल जाएगा जादा होगा तो दिख्कत हो जाएगे ये मटन हमारा बन रहा है दो से तीन सीटी लगाएंगे बीच बीच में कुकर को इस तरह से चलाते रहेंगे उसके बाद हम लोग अपना परत लगाएंगे चावल देखे कितना सुंदर खिला खिला हुआ है इसको लगाने के लिए हम लोग देशी घी का यूज़ करेंगे अभी हरी मिर्चे तब तब चली चौप कर लेते हैं छोटे छोटा महीन महीन हरी मिर्चों की एक अलगी खुश्बू होती है ये देखिए हरी मिर्चों को छोटा छोटा काट लिया है आप चाहे तो इससे महीन भी कतर सकते हैं बच्चे नहीं खा सकते हैं इसलिए मैंने थोड़ा मोटा काटा है और ये कलर है फूट कलर जिसका यूज़ हम हलका सा चावल के करेंगे बाद में ये देखिए कुकर खोल लिया है और दो सीटी के बाद हमें चक करना है कि मटन हमारा गला की नहीं गला मटन हमारा गल चुका है लेकिन अभी इसमें गुनाई मांग रहा है मटन अब इस तरीके से हम इसको चलारते हुए भूनेंगे जब तक हमारा मटन गुन रहा है जब यह तेल मसाला एक्दम गाड़ा हो जाएगा अलग अलग पानी एक्दम उड़ जाएगा और ग्रेवी ग्रेवी रहेगी तब ही हम चावल में इसको लपेटेंगे अगर हमें कच्चा लगेगा तो हम एक सीटी और लगा लेंगे बिना अखनी के बिना किसी भी जंजट के यह बिर्यानी बन के तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी है मेरे कहने पर एक बार आप जरूर ट्राइ करें बना के देखें तब आपको पता चलेगा कि विर्यानी कितनी टेस्टी बनी यह देखें कुकर को खोला उसके बार एक सीटी और लगाई थी थोड़ा सा कसर थी और यह थोड़ा सा अपने फैमली के लिए भूनते पर निकाला है सबको पसंद है इससे पता चला कि कितना बढ़िया सॉफ्ट हुआ है मटन हमारा और इधर यह हमने बगोना गरम किया और इसमें देशीगी डाला अब देशीगी डालने के बाद इसमें हरी मिर्चे डालेंगे अधर मटन हमारा बून गया है एक दम इसमें हमें थोड़ा जल्दी हाथ से लाना रहता है हाँ उधर में चच्चेगी इसमें हम चावल डालेंगे आधा चावल डाल देंगे आधा चावल रोग लेंगे इसके उपर हम लोग परत लगाएंगे अपने मटन की अलग अलग पीसिज डालेंगे और साथ में ग्रेवी अब फिर हम लोग इसके उपर चावल डालेंगे बहुत चावल भी नहीं करेंगे क्वांटिटी के बराबर चावल होता है अगर हाग केजी मटन है तो हाग केजी चावल अगर बचे जादा तो अब रख देंगे अब इसके उपर फिर हम मतन लगाएंगे मसाला वेस्ट नहीं करेंगे इसमें तो हाँ साचावल डालके अब ये हलका साचावल इसमें डालेंगे और फिर बिर्यानी को दम पर ढख देंगे इसके बाद बिर्यानी को जब हम खोलेंगे तब उसमें देशी घी फूट कलर और केवड़ा जल डालेंगे और उसके बाद कल्चुल के पीछे वाले भाग से इस वाले भाग से बिर्यानी को चलाएं थोड़ी देर बाद देखते हैं बिर्यानी कैसी होती है ये देखिए इ तो यह थोड़ा सा फूट कलर हलका सा डालेंगे ताकि यह नहीं की पूरी विर्यानी ही लाल हो जाए जल डाला उसके बाद हम इसे ढख देंगे अब यह दम पे थोड़ी देर ढखी रहेगी उसके बाद इसको हम लोग नीचे से ऊपर की और चलाएंगे अब हम लोग यह इस तरीके से चलाएंगे इस तरीके से ताकि चावल ना तूटे ना पीस तूटे यह बस जादा नहीं चलानी है दम पे होने से वो खुद ही टेस्ट अपना ले जगे यह देखे कितनी सुंदर बिर्यानी बन के तयार हुई इसको आप जरूर ट्राइए करें यह चैनल को लाइट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि बड़िया बड़िया रेसिपी मिलती रहें अजिए चार करें